प्रिय मित्रों, ASHTAM BHAAV को कुंडली में अशुभ स्थान कहा गया है, क्योंकि यह आयु का निर्णय करता है। लेकिन ऐस, इसके अतिरिक्त यह बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको रिप्रेजेंट करता है, जैसे कि इसमें inheritedproperty वो भी इसी में है, लॉटरी वो भी इसी आठवें भाव से ही जानी जाती है, और इसके अतिरिक्त आपका आध्यात्म की रुचि वह भी तो ASHTAM BHAAV से जाना जाता है। अगर ASHTAM BHAAV में शनि हो और गुरु दृष्ट हो, मंगल की दृष्टि पड़ती हो, ऐसे में आध्यात्म शिखर पर पहुंच सकता है। हालांकि यह भाव और ग्रह के नक्षत्र के ऊपर काफ़ी निर्भर करेगा, और इसको जानने के लिए क्या यह कुंडली आध्यात्म के लिए उचित है, बढ़िया है, इसके लिए आप किसी अच्छे ज्योतिषी को अपनी कुंडली दिखा सकते हैं। धन्यवाद।